हेलो फ्रेंड्स वांस अगेन वांग वेलकम टू एलेट इंग्लिज ग्रैमर की सीरीज में दोस्तों आज हम दा फ्रेज एंड दा क्लॉज की बात करेंगे फ्रेज का हिंदी में अर्थ होता है वाक्यांस और क्लॉज का उपवाक्य यहां पर कुछ एक्जाम्पिल्स दिये गए हैं इन पर नजर डालते हैं तसन राइज इंदी इस्ट देर केम अजाइन्ट टू माई डूर अगर हम इन में अंडरलाइन पार्ट्स को देखें दोस्तों जैसे पहले वाले सेंटेंस में इन दी इस्ट सेकेंड में टू माई डूर थार्ड में दा टॉप्स अब दा माउंटेंस तो हम जानेंगे कि यह ग्रूप ऑफ वर्ट्स हैं जिनका अपना खुद का सब्जेक्ट और खुद का प्रेडिकेट नहीं हैं दे आर सिंपली ग्रूप ऑफ वर्ट्स Do not make a complete sense तो इस तरीके का ग्रूप ऑफ वर्ट्स जिसमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट नहीं हो उसे हम फ्रेज कहते हैं अब कुछ और एग्जाम्पल्स पर नज़र डालते हैं People who pay their debts are trusted. We cannot start while it is raining. I think that you have made a mistake. इन तीनों वाक्यों में जो underlined part है जैसे who pay their debts are trusted while it is raining. You have made a mistake. इन तीनों ही underlined group of words में दोस्तों हमें subject भी देखने को मिलना है और प्रेडिकेट भी तो ऐसे वाले group of words जिसका की अपना subject और अपनी verb या प्रेडिकेट हो उसको हम clause कहते हैं दोस्तों. Now here is the exercise where you have to distinguish between the phrase and the clause and your time begins now. Your time is over friends. The slide with correct answers is given here friends. With this, I end today's class. Thank you very much. has been surprised to give you almost a few of the biggest challenges of being our time with य़िकेँने